हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आप सबका अपनी इस न्यू वीडियो में। Ice network से रिलेटेड एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आई है और मुझे लगा आप लोगों को तुरंत बता देनी चाहिए, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी एड्रेस अपडेट कर चुके हैं। Ice network कभी भी, चाहे एक हफ्ते के अंदर या पंद्रह दिन के अंदर, हमें विड्रॉल देने वाला है, ये आप सबको पता है, जिन जिन की केवाईसी हो चुकी है। अब केवाईसी का पता कैसे चलेगा? केवाईसी का इस तरीके से पता चलेगा कि आपने दोनों केवाईसी पास की हुई है, तो आपके नाम के आगे यहाँ पे ग्रीन टिक आ रहा होगा। अगर ये ग्रीन टिक आ रहा है, ठीक है, तो यानी आपकी केवाईसी हो चुकी है, ठीक है। और यहाँ पर आपकी केवाईसी अगर दोनों हो चुकी हैं तो इसका मतलब है कि आप विड्रॉल लेने वाले हैं और आपने एड्रेस अपडेट कर दिया। लेकिन एड्रेस कौन सा अपडेट किया हम लोगों ने? Ethereum का एड्रेस अपडेट कर दिया दोस्तों। लेकिन यहाँ पर अब एक नया धमाकेदार चेंज आया हुआ है। लगभग दो घंटे पहले इनकी तरफ से एक अपडेट आई है जिसमें लिखा हुआ है आइस इम्प्रेसेस कम्युनिटी फीडबैक। मतलब हमने कम्युनिटी की फीडबैक को चेक किया और move its coin distribution from Ethereum to BSC. हम लोगों ने ये देखा कि इथेरियम ज़्यादातर लोग चाहते हैं कि Binance BNB smart chain पर विड्रॉल मिले, तो हम लोगों ने विड्रॉल जो है अब बीएनबी स्मार्ट चेन पे देना है। They align this align with our members preference. हमने मेंबर्स के प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग ये चीज़ की है। आप अब बीएनबी स्मार्ट चेन का यानी बीएससी एड्रेस यानी बीईपी ट्वेंटी का जो एड्रेस है वो दे सकते हैं ओकेएक्स वॉलेट से, मतलब वॉलेट से देना है, किसी भी एक्सचेंज से नहीं देना है। इस चीज़ का बहुत बड़ा ध्यान रखना है आपने। ओकेएक्स वॉलेट से दे सकते हैं, मेटामास्क से दे सकते हैं और ट्रस्ट वॉलेट से दे सकते हैं, ठीक है। तो आप इस चीज़ को थोड़ा सा समझ जाइएगा। और user can seamlessly use their existing address on the BNB smart chain, update your address in the ice app if need. अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप इसको बीएनबी स्मार्ट चेन में कन्वर्ट कर लें। Please update your app to the latest version. और लेटेस्ट वर्जन में जब आप इसको करेंगे तभी आप इसको कर पाएंगे। जैसे एप्लीकेशन को हम आ, करते हैं ओपन दोस्तों, तो प्लीज़ अपडेट का ऑप्शन आ रहा है और मैं अगर प्लीज़ अपडेट पे कर दूं तो प्ले स्टोर पे ले जा रहा है ये हमें, या फिर यहाँ से मैं प्ले स्टोर पर डायरेक्टली चले जाता हूँ, आप भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे आइस डिसेंट्रलाइज का चार जनवरी दो हज़ार चौबीस को अपडेट आया हुआ है, तो अपडेट कर लेते हैं इस एप्लीकेशन को हम लोग। अच्छा, एप्लीकेशन अपडेट कर लेने के बाद अब हमने क्या करना है वो चीज़ भी मैं आपको यहाँ पे लाइव करके दिखाने वाला हूँ। देखो, मैंने काफ़ी लोगों को ये चीज़ बोली थी कि प्ले स्टोर जो हम लोग डाल रहे हैं वो मेटामास्क का यहाँ पे एड्रेस डाल रहे हैं, तो वैसे तो घबराने वाली बात नहीं है। जो लोग नहीं भी चेंज कर पाएंगे मेटामास्क का एड्रेस उनके लिए भी घबराने वाली बात नहीं, क्योंकि मेटामास्क में सारे एड्रेसेस, चाहे वो Ethereum के हो, चाहे वो बीएनबी स्मार्ट चेन के हो, चाहे वो पॉलीगॉन के हो, किसी भी नेटवर्क के हों, सबके एड्रेसेस सेम होते हैं। लेकिन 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 फिर भी मैं कहूँगा कि हम लोग इसको चेंज करेंगे। और इसको लाइव चेंज कैसे करेंगे हम? अपडेट करके। प्ले स्टोर में पहले हम लोग Ice network को अपडेट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ से हम लोग इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद अब हम यहाँ पे एप्लीकेशन जब ओपन हो जाएगी तो हमारे पास एड्रेस चेंज करने का ऑप्शन आ जाता है, ये और अप टू डेट आ गया है अपडेट की जगह पे यहाँ पे, ठीक है। और माइनिंग तो यहाँ पे रेगुलर रखिएगा रखिएगा। इसके साथ साथ अब यहाँ पे ऊपर चलते हैं तो यहाँ पे एड्रेस हमने यहाँ पर देखिए पहले Ethereum चेन लिखा हुआ था, लेकिन अब बीएनबी स्मार्ट चेन आ गया। तो जिसने मेटामास्क का एड्रेस यहाँ पे डाला हुआ है यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पे डाला हुआ है। उसको वैसे घबराने वाली बात नहीं है क्योंकि B N B smart chain का भी उसका यही एड्रेस होगा, लेकिन फिर भी हम दोबारा से एड्रेस डालेंगे। अब हम चलते हैं अपने मेटामास्क पे, ठीक है, हम चलते हैं मेटामास्क पे और यहाँ से हम मेटामास्क से या ओकेएक्स वॉलेट से या ट्रस्ट वॉलेट से आप कौन सा एड्रेस देंगे, किसी भी देंगे वॉलेट से देंगे। मैं यहाँ मेटामास्क से आपको लाइव करके दिखा रहा हूँ, मैं यहाँ मेटामास्क से आपको लाइव करके दिखा रहा हूँ कि आपने किस तरीके से इसका एड्रेस यहाँ से निकालना है। एड्रेस सबके सेम होंगे, चाहे Ethereum का हो चाहे बी एन बी का हो, लेकिन फिर भी हमने गलती क्यों करनी है, हम एक बार फिर भी बी एन बी का चेन का एड्रेस ही यहाँ से निकाल कर देंगे। अब यहाँ पे सबसे ऊपर आपको Ethereum मेन नेटवर्क नेटवर्क दिख रहा है जिसका एड्रेस ये है। अब यहाँ पे हम लोग इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारे पास एड्रेसेस आएंगे B N B smart chain के। B N B smart chain पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए B N B smart chain का जो एड्रेस है यहाँ पे वो भी आपका मैं बता दूँ, वो एड्रेस भी आपका सेम ही है बी एन Ethereum वाला, लेकिन हम इसको कॉपी करेंगे यहाँ से बी एन बी वाले को, क्योंकि बाई चांस मेटामास्क अपनी पॉलिसी बदल दे तो हम कहीं से भरोसे में रह जाएंगे मेटामास्क के एड्रेस सेम होते हैं, वो चीज़ गलती ना हो जाए। तो हम यहाँ से पुराना एड्रेस करेंगे पूरा का पूरा डिलीट, और नया जो B N B smart chain का हमने एड्रेस यहाँ से कॉपी किया है उसको करेंगे अब यहाँ पेस्ट। ठीक है, पेस्ट करने के बाद हम यहाँ पे कंफर्म एड्रेस पे क्लिक करेंगे, फिर कंफर्म करेंगे और इस तरीके से हम यहाँ पर एड्रेस को कर देंगे अपडेट। तो यहाँ पे अब जो एड्रेस आ चुका है दोस्तों, ये आ चुका है B N B smart chain का। यहाँ पर आपको डाउट लगता है, कुछ भी लगता है, आप इसे डिलीट करके पेस्ट करके कंफर्म कर पे कंफर्म कर दीजिए। ठीक है, ये आपका कंफर्म हो चुका है। यानी एड्रेस अब जो मैंने यहाँ पे डाला है अपना, वो यहाँ पे मैंने अब B N B smart chain का डाल दिया है। जिसने मेटामास्क का पहले से डाल रखा था उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है, उनका मेरा एड्रेस पहले भी यही था लेकिन अब भी यही है। लेकिन बस ये है कि मैंने आपको लाइव एक बार करके दिखा दिया। जिन्होंने अब तक एड्रेस नहीं ऐड किया था वो इस तरीके से अपने एड्रेस को अपडेट कर दें, क्योंकि अब हमारा जो यहाँ पर नेटवर्क है वो Ethereum की जगह पे बी एस सी हो चुका है। और इसका रीजंस ये है कि हमारा Ethereum पे ज़्यादा फीस लगती है। यूज़र्स सभी ये कह रहे थे कि बी एन बी में बी एस सी पे लॉन्च करो, तो इन्होंने बी एस सी पे इसको लॉन्च करने का फैसला कर लिया है। यूज़र किस सुन रहा है। इसके साथ साथ 1.2 मिलियन फॉलोवर हो चुके हैं, यानी हमारे 12 लाख प्लस फॉलोवर ट्विटर पे हो चुके हैं। ये बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़, अच्छी गुड न्यूज़ है यहाँ पे। और 10 से 15 दिन या इसी महीने के अंदर अंदर में हमें यहाँ से Ice network से भी एक अच्छा खासा विड्रॉल हमें देखने को मिलेगा। तो सभी लोग माइनिंग को कंटिन्यू रखें और जैसे ही 12 घंटे हो जाते हैं तो 12 घंटे बाद इस वाले आइकन को 2 मिनट के लिए अगर आप दबाएंगे तो आपकी माइनिंग फिर 24 घंटे के लिए हो जाएगी। इस तरीके से कभी भी आपकी माइनिंग माइनस में नहीं जाएगी। तो आप इसको ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों। एक तो एड्रेस अपडेट कर लीजिए और हर 12 घंटे में अपनी माइनिंग को कंटिन्यू रखिए। बड़ा अपडेट है, मिस मत कीजिए। आपने एड्रेस आपके अपनी K Y C level one level two के दोनों पास कर लीजिए यहाँ पे।
उसके बाद अपना यहाँ से इसको माइनिंग को कंटिन्यू रखिए हर बारह घंटे में और एड्रेस को अपडेट कर लीजिए बीएनबी स्मार्ट चेन में। ठीक है दोस्तों, अपडेट पसंद आई है तो लाइक कीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को क्लिक कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, love you.